Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC CGL का 17 सितंबर के सभी शिफ्ट का एग्जाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 17 सितंबर के सभी शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CGL exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि who became the governor of Jharkhand in February 2023, यानी फरवरी 2023 में जो है झारखंड के राज्यपाल के पद पर जो है किन्हें नियुक्त किया गया था। तो देखिए फरवरी 2023 में झारखंड के राज्यपाल जो है ये आपके सीपी राधाकृष्णन जो है वो बने थे और ये जो आपके 10वें जो है वो राज्यपाल बने थे। तो सीपी राधाकृष्णन आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि सीपी राधाकृष्णन का जो कार्यकाल रहा था ना, ये 18 फरवरी 2023 से लेकर जो है 30 जुलाई 2024 तक जो है इनका कार्यकाल रहा था। और सीपी राधाकृष्णन से पहले आपके झारखंड के राज्यपाल कौन रहे थे, तो ये आपके रमेश बैस रहे थे। रमेश बैस का जो कार्यकाल है ना, ये आपका 14 जुलाई 2021 से लेकर जो है 17 फरवरी 2023 तक रहा था। और वर्तमान में झारखंड के राज्यपाल की बात कर ले तो देखिए 31 जुलाई 2024 से जो है 11वें जो आपके राज्यपाल बने हैं ना झारखंड के, ये आपके संतोष गंगवार बने हैं। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। तो फरवरी 2023 में पूछा गया था, इसलिए सीपी राधाकृष्णन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which one is not a green house gas, यानी निम्न में से कौन सा जो है आपका ग्रीन हाउस गैस जो है वो नहीं है। तो देखिए अगर ग्रीन हाउस गैस की बात कर लें तो देखिए ग्रीन हाउस गैस वे गैस होते हैं जो वायुमंडल में मौजूद रहकर जो है सूर्य से आने वाली गर्मी को रोकती है और पृथ्वी को जो वो गर्म करती है। और ग्रीन हाउस गैस में आपके कौन-कौन से गैस आ जाते हैं, तो पहला तो आपका कार्बन डाइऑक्साइड गैस आ जाता है, इसके अलावा मीथेन आ जाता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन आ जाता है, सल्फर डाइऑक्साइड आ जाता है, इसके अलावा ओजोन और वाटर वेपर यानी आपके जो आपका जलवाष्प है ना, ये सभी जो आपके ग्रीन हाउस गैस में आ जाते हैं। इसके अलावा एक आपका नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस भी जो है ये आपका, अ, ग्रीन हाउस गैस में जो वो आ जाता है। तो इनमें से आपका तीन तो ऑप्शन में दिया गया था। इसके अलावा जो चौथा ऑप्शन होगा ना वो आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे not a green house gas यानी निम्न में से कौन सा आपका ग्रीन हाउस गैस जो है वो नहीं है पूछा गया था, इसलिए तीन ऑप्शन में आपका यहाँ पर दिया गया होगा इसमें से। और इसके अलावा जो चौथा ऑप्शन होगा ना वही आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि दूसरे गोलमेज सम्मेलन के दौरान महात्मा गांधी जी ने जो है किस पार्टी का नेतृत्व जो है वो किया था। तो देखिए तीन आपके गोलमेज सम्मेलन हुए थे और तीनों ही जो गोलमेज सम्मेलन है ना ये आपके लंदन में आयोजित किए गए थे। और तीनों ही गोलमेज सम्मेलन की बात कर ले तो एक तो पहला जो आपका गोलमेज सम्मेलन हुआ था ये आपका 1930 में हुआ था, दूसरा गोलमेज सम्मेलन की बात कर ले तो ये आपका 7 सितंबर 1931 से लेकर जो है 1 दिसंबर 1931 तक जो है ये आपका दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो आपका लंदन में आयोजित किया गया था। और इस गोलमेज सम्मेलन के दौरान महात्मा गांधी जी ने जो है ये आपके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी आईएनसी का नेतृत्व जो वो किए थे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है कि दूसरे गोलमेज सम्मेलन के दौरान महात्मा गांधी जी के साथ जो है कौन जो है वो भाग लिए थे। तो देखिए महात्मा गांधी जी के साथ जो है ये सरोजनी नायडू जो है वो शामिल हुए थे। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि प्रयाग प्रशस्ति के लेखक हरिसेन जो थे ये आपके किसके दरबारी कवि थे। तो देखिए प्रयाग प्रशस्ति के जो लेखक थे ये आपके हरिसेन थे और हरिसेन जो थे ना ये आपके समुद्रगुप्त के जो वो दरबारी कवि थे। तो समुद्रगुप्त आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि प्रयाग प्रशस्ति को ही जो है ये आपका इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख के नाम से भी जो वो जाना जाता है। इसके अलावा बात कर ले इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख में ये जो है किसकी उपलब्धियों का जिक्र किया गया है, तो ये आपके समुद्रगुप्त की उपलब्धियों का जिक्र किया गया है। और इस शिलालेख का जो, अ, नि-, अ, किसने बनवाया था, तो ये आपके समुद्रगुप्त ने जो है 370 ईस्वी में जो इसे बनवाया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि संसद प्रत्येक जनगणना के बाद एक परिसीमन अधिनियम लागू करती है, ये जो आपका किस अनुच्छेद के तहत जो है वो लागू करते हैं। तो देखिए अनुच्छेद 82 के तहत जो है संसद प्रत्येक जनगणना के बाद एक परिसीमन अधिनियम जो वो लागू करती है। तो अनुच्छेद 82 आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर एग्जाम में पूछा जाए कि संसद के सदनों की अवधि से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, तो देखिए संसद के सदनों से, आ, का अवधि से संबंधित जो अनुच्छेद है ना ये आपका अनुच्छेद 83 है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि who discovered allotropes of carbon, यानी कार्बन के अपरूपों की जो खोज है ना ये किसने की थी। तो जैसा कि आपको पता है कि कार्बन के तीन मुख्य अपरूप होते हैं और वो तीन मुख्य अपरूप कौन-कौन से हैं, तो पहला आपका ग्रेफाइट है, सेकंड आपका हीरा है और थर्ड आपका फ्लोरीन। ये जो आपके कार्बन के जो है वो तीन मुख्य अपरूप होते हैं। और जिसमें अगर हीरा की खोज की बात कर ले तो देखिए हीरा की जो खोज है ना ये आपका 1772 में जो है फ्रांसीसी वैज्ञानिक एंटोनी लेवोजियर के द्वारा जो ये आपका किया गया था और उन्होंने ही बताया था कि हीरा को कार्बन का जो है एक रूप भी जो है वो बताया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। वहीं अगर फ्लोरीन की बात कर ले तो देखिए फ्लोरीन जो है ये आपका कार्बन का जो है एक क्रिस्टलीय एलोट्रोपिक रूप है। और फ्लोरीन की जो खोज है ना ये आपके आर ई स्माले और आर एफ कर्ल ने मिलकर जो है 1985 में इसकी खोज जो वो की थी। और इसी के खोज के लिए जो है इन दोनों व्यक्तियों को जो है 1996 में नोबेल पुरस्कार से भी जो वो सम्मानित किया गया था। तो इनमें से आपका जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट का एग्जाम्पल जो है वो पूछा गया था, यानी निम्न में से कौन सा जो है आपका उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन के उदाहरण है। तो देखिए अगर उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन की बात कर ले तो उन क्षेत्रों में आपके ये फैलते हैं जहां से 70 से 200 सेंटीमीटर के बीच जो है वो आपका वर्षा प्राप्त करते हैं। यहाँ पे जो आपका उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन जो वो पाए जाते हैं। और उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन में आपके कौन कौन से आपके आ जाते हैं, तो देखिए सागौन, साल, शीशम, हर्रा, महुआ, आंवला, सेमल, कुसुम और चंदन, ये सभी जो आपके हैं ना, ये आपके ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट के एग्जाम्पल हैं। तो इनमें से आपका जो है ऑप्शन में कोई भी आपका एक ऑप्शन में दिया गया होगा, तो इनमें से आपका जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि मटकी निम्न में से किस राज्य का जो है एक फोक डांस है। तो देखिए मटकी की बात कर ले तो ये आपका मध्य प्रदेश राज्य का जो है एक लोक नृत्य है, तो मध्य प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाता है कि मटके नृत्य को जो है ये आपके किस जनजातियों के द्वारा जो वो विकसित किया गया है। तो देखिए मटके नृत्य को जो है ये आपका मध्य प्रदेश में खाना बदोश जनजातियों के द्वारा जो है इसे विकसित किया गया था, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि कजरी जो नृत्य है ना ये उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में जो वो किया जाता है। तो देखिए कजरी नृत्य की बात कर ले तो ये आपका मुख्य रूप से जो है पूर्वी उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में जो वो किया जाता है। और बेसिकली ये आपका मिर्जापुर, इसके अलावा इसके आसपास में आपके जो है बनारस, बलिया, चंदौली, गाजीपुर, जौनपुर जिलों में भी जो है ये आपका कजरी नृत्य का जो वो प्रचलन है। तो इनमें से आपका जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि यदि आप बाबर के मकबरे पर किसी को लिखते देखते हो तो इसमें जो आपके कौन से मौलिक कर्तव्य का जो है वो आपका हनन हो रहा है। तो देखिए यदि कोई भी व्यक्ति बाबर के मकबरे पर लिखता है या फिर उसे नुकसान पहुंचाता है तो यह जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के क्लोज ऐप के तहत जो है यह आपका उल्लेखित मौलिक कर्तव्य का जो है यह आपका उल्लंघन कर रहा है, क्योंकि अनुच्छेद इक्यावन ए के क्लोज ऐप के ऐप में आपका यहाँ पे कहा गया है कि यह प्रत्येक नागरिकों का यह कर्तव्य होगा कि हमारे समृद्ध विरासत की गौरवशाली परंपराओं की रक्षा करें और उनका जो वो संवर्धन करें। ये जो आपका अनुच्छेद इक्यावन ए के क्लोज ऐप में जो वो कहा गया है, तो यहाँ पर आपका यही जो है वो लागू होता है। तो अनुच्छेद इक्यावन ए का क्लोज एफ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की जो स्थापना है ना ये किसने की थी। तो देखिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय की जो स्थापना है ना ये आपके पाल वंश के राजा धर्मपाल के द्वारा जो वो किया गया था, तो धर्मपाल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले विक्रमशिला विश्वविद्यालय ये जो है कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका बिहार के भागलपुर में स्थित है। इसके अलावा अगर एग्जाम में नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में पूछा जाए तो देखिए नालंदा विश्वविद्यालय का जो निर्माण है ना ये सम्राट कुमार गुप्त ने जो है पांचवी शताब्दी में जो है इसका निर्माण जो है वो करवाया था। एग्जाम में पूछा जाता है कि नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण ये जो है किसने करवाया था, तो ये आपके कुमार गुप्त के द्वारा पांचवी शताब्दी में जो है इसका निर्माण करवाया गया था। और नालंदा विश्वविद्यालय जो है ये किसका प्रमुख केंद्र रहा है, तो ये आपके महायान बौद्ध धर्म के शिक्षण का जो है ये आपका प्रमुख केंद्र रहा है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जाता है कि आपके जो है आ, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी और नालंदा विश्वविद्यालय को पुनर्जीवित जो है ये किसने किया था? तो देखिए नालंदा विश्वविद्यालय को जो पुनर्जीवित है ना ये धर्मपाल के द्वारा जो वो किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदलकर जो है ये कब मेजर ध्यानचंद अवार्ड जो है वो कर दिया गया था। तो देखिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर जो है ये 6 अगस्त 2021 को बदलकर इसका नाम जो है ये आपका मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो है वो कर दिया गया था। और ये जो निर्णय लिया गया था ना ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो वो लिया गया था, ताकि महान जो हॉकी खिलाड़ी है ना मेजर ध्यानचंद, जिन्हें हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है, और इन्हीं के जन्म दिवस के रूप में जो है आपके भारत में प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को जो वो मनाया जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार ये जो है कब कर दिया गया था, तो एग्जैक्ट डेट आपका पूछा गया था, तो 6 अगस्त 2021 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर था कि प्रसिद्ध संगीतकार अन्नपूर्णा देवी ये जो आपका किस वाद्य यंत्र से जुड़ी है, तो देखिए अन्नपूर्णा देवी की बात कर ले तो ये आपके सुरबहार वाद्य यंत्र से संबंधित है, तो सुरबहार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था, आत्मीय सभा की स्थापना किसके द्वारा और कब जो है वो किया गया था। तो देखिए आत्मीय सभा की जो स्थापना है ना, कहीं कहीं पे आपको 1814 और कहीं कहीं आपको 1815 देखने को मिल जाता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। आपके एग्जाम में जो एक ही ऑप्शन दिया रहेगा, 1814 दिया रहेगा या फिर आपका 15 दिया रहेगा, तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। तो देखिए आत्मीय सभा की जो स्थापना है ना ये आपका 1814-15 में जो है कलकत्ता में राजा राम मोहन रॉय के द्वारा जो वो किया गया था, तो राजा राम मोहन रॉय आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अन्य प्रमुख सामाजिक संगठन के बारे में बात कर लेते हैं जहां से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि ब्रह्म समाज की जो स्थापना है ये आपका 1828 में कलकत्ता में जो है राजा राम मोहन रॉय के द्वारा किया गया था। तत्वबोधिनी सभा की जो स्थापना है ना ये अठारह में कलकत्ता में जो है देवेंद्र नाथ ठाकुर के द्वारा किया गया था। यंग बंग आंदोलन की जो स्थापना है ये आपका 1826 में जो है कलकत्ता में डेरोजियो के द्वारा जो इसकी स्थापना किया गया था। आदि ब्रह्म समाज की जो स्थापना है ये आपका कलकत्ता में अठारह में जो है केशव चंद्र सेन के द्वारा जो वो किया गया था। प्रार्थना समाज की जो स्थापना है ये आपका अठारह सौ सड़सठ में मुंबई में जो है आत्माराम पांडुरंग के द्वारा किया गया था। आर्य समाज की जो स्थापना है ये आपका 1875 में मुंबई में जो है दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। अलीगढ़ आंदोलन की जो स्थापना है ये आपका अलीगढ़ में 1875 में जो है सर सैयद अहमद खान के द्वारा जो इसका स्थापना जो वो किया गया था। इसके अलावा अगर रामकृष्ण मिशन की बात कर ले तो इसकी जो स्थापना है आपका बेलूर मठ में अठारह में जो है विवेकानंद के द्वारा जो वो किया गया था। सत्य शोधक समाज की जो स्थापना ये आपका अठारह सौ तिहत्तर में पुणे में जो है ज्योतिबा फूले के द्वारा जो वो किया गया था। बहिष्कृत हितकारिणी सभा की जो स्थापना ये आपका 1924 में मुंबई में जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा किया गया था। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की जो स्थापना ये आपका 1925 में नागपुर में जो है डॉक्टर हेडगेवार के द्वारा जो वो किया गया था। हिंदू महासभा की जो स्थापना है आपका 1915 में हरिद्वार में जो है मदन मोहन मालवीय के द्वारा जो वो किया गया था। सोशल सर्विस लीग की जो स्थापना ये आपका 1911 में बम्बई में जो है एन एम जोशी के द्वारा जो इसकी स्थापना किया गया था। भारत सेवक समाज की जो स्थापना ये आपका गोपाल गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा जो है 1905 में बम्बई में इसकी स्थापना किया गया था। इसके अलावा अहमदिया आंदोलन अगर पूछा जाए तो ये आपका मिर्जा गुलाम अहमद के द्वारा जो है अठारह सौ नवासी में पंजाब में इसकी स्थापना जो वो किया गया था। इसके अलावा देवबंद आंदोलन पूछा जाए तो ये आपका मोहम्मद कासिम नानौतवी के द्वारा अठारह सौ छियासठ में जो है सहारनपुर में इसकी स्थापना किया गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारत में पहली महिला क्रिकेट मैच का जो आयोजन है ना, ये कहाँ पर किया गया था? आप देख सकते हैं कि किस लेवल का आपका प्रश्न जो वो पूछा गया है। तो देखिए, भारत में अगर महिला क्रिकेट टीम के अपना अगर पहला टेस्ट मैच की बात कर ले तो ये जो आपका इकतीस अक्टूबर 1976 को जो है बेंगलुरु के एम चिन्ना स्वामी स्टेडियम में जो वो आपका खेला गया था। और किस टीम के खिलाफ खेला था भारत ने, तो ये आपका वेस्ट इंडीज देश के खिलाफ जो वो खेला था। और इसमें जो आपका भारतीय के भारतीय टीम के जो कप्तान रही थी वो आपका शांता रंगा स्वामी जो है इस टेस्ट टीम की जो वो कप्तानी मिली थी। तो ऑप्शन में आपका जो है बेंगलुरु दिया गया था, तो बेंगलोर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर एग्जाम में पूछा जाए कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच जो है ये कब और कहां पर और किस टीम के खिलाफ खेला था, तो देखिए भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने अपना पहला जो एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच है ना ये 1 जनवरी 1978 को जो है कोलकाता में इंग्लैंड के खिलाफ जो वो खेला था। और पहला टी ट्वेंटी अगर पूछा जाए तो देखिए पहला जो टी ट्वेंटी मैच है ना ये आपका 5 अगस्त 2006 को जो है ये आपका डर्बी में इंग्लैंड के खिलाफ जो वो खेला गया था। वहीं अगर एग्जाम में पूछा जाए कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने किस वर्ष में अपनी पहली बार महिला विश्व कप में जो वो भाग लिया था, तो देखिए भारतीय महिला क्रिकेट टीम के द्वारा जो है वर्ष 1978 में पहली बार जो है महिला विश्व कप में जो वो भाग लिया गया था। और इस टूर्नामेंट की भी जो मेजबानी है ना ये आपका भारत देश के ही द्वारा जो वो किया गया था। और इस टूर्नामेंट में जो ऑस्ट्रेलिया है वो आपका विजेता रहा था और इंग्लैंड जो रहा था ना वो आपका उप विजेता रहा था। तो ये आपका भारतीय क्रिकेट टीम का हो गया। अगर वहीं अगर बात कर ले महिला क्रिकेट टीम के बारे में, यानी अगर एग्जाम में पूछा जाए कि प्रथम जो महिला क्रिकेट विश्व कप की जो मेजबानी है ना ये किस देश के द्वारा किया गया था, तो ये आपका इंग्लैंड देश के द्वारा जो वो किया गया था। क्योंकि पहला जो आपका महिला क्रिकेट विश्व कप है ना ये आपका 1973 में जो है ये आपका इंग्लैंड देश के द्वारा जो वो आयोजित किया गया था। और इस समय जो आपका टूर्नामेंट का जो प्रारूप रहा था ना वो आपका राउंड रॉबिन रहा था। इसमें जो आपके चार टीमों ने जो वो भाग लिया था।
जिसमें आपके इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और जमैका जो है ये आपका चार टीम जो है वो भाग लिए थे। और इसमें जो आपका पहला ही जो आपका महिला क्रिकेट विश्व कप हुआ था उसका जो विजेता रहा था ये आपका इंग्लैंड देश रहा था। इंग्लैंड ने फाइनल में जो ऑस्ट्रेलिया को हराया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि which of the following is more acidic, यानी निम्न में से सबसे अधिक अम्लीय जो है इसमें से कौन सा है। तो ऑप्शन में आपका एक मेथनोइक एसिड दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका मेथनोइक एसिड होता है ना, ये सबसे ज़्यादा जो वो आपका, अ, जो है एसिडिक होता है। तो मेथनोइक एसिड अगर ऑप्शन में दिया गया था तो मेथनोइक एसिड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले मेथनोइक एसिड का जो है फॉर्मूला क्या होता है, तो देखिए इसका जो आपका फॉर्मूला होता है ना, ये आपका C, अ, sorry, H C double O H, जिसे आप फॉर्मिक एसिड भी जो है मेथनोइक एसिड को ही कहा जाता है। तो H C double O H ये जो आपका मेथनोइक एसिड का जो वो फार्मूला होता है, या फिर कहीं कहीं पे आपको जो है C S two O two जो है वो देखने को मिलेगा। तो इसी को तोड़ने पे आपके C S two O two इस प्रकार से आपका बनता है। तो ये जो आपका मेथनोइक एसिड का जो वो फार्मूला है, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि खजुराहो का जो मंदिर है ये आपका किस राज्य में स्थित है। तो देखिए खजुराहो का जो मंदिर है ना, ये आपके मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है। तो मध्य प्रदेश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि खजुराहो का मंदिर जो है ये आपके हिंदू मंदिर और जैन मंदिरों का जो है एक समूह है। और खजुराहो मंदिर को जो है ये आपका 1986 में जो है इसे यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में भी जो है वो शामिल किया गया था। और खजुराहो मंदिर का जो निर्माण है ये किसके द्वारा करवाया गया था, तो देखिए खजुराहो मंदिर का जो निर्माण है ना ये आपके 950 से 1050 ईस्वी के बीच में जो है ये आपके चंदेल राजवंश के द्वारा इसका निर्माण जो है वो करवाया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि खजुराहो मंदिर जो है ये आपका किस शैली के लिए जो ये प्रसिद्ध है, तो ये आपका नागर शैली की वास्तुकला के लिए जो ये प्रसिद्ध है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which of the following is not a halogen element, यानी निम्न में से कौन सा तत्व जो है ये आपका हैलोजन ग्रुप से संबंधित नहीं है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि पीरियोडिक टेबल यानी आवर्त सारणी में जो ग्रुप 17 के तत्व होते हैं ना, उन्हें जो आपका हैलोजन एलिमेंट जो है वो कहा जाता है। और ग्रुप 17 में जो है आपके कौन-कौन से एलिमेंट आ जाते हैं, तो देखिए ग्रुप 17 में जो ये आपके फ्लोरीन जिसका सिंबल एफ होता है, इसके अलावा क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एस्टेटीन, इसके अलावा टेनेसिन, ये सभी जो तत्व है ना ये आपके ग्रुप 17 के जो वो आपके तत्व हैं। और इनमें आपका एक ऑप्शन में दिया गया था हीलियम। हीलियम जो है ना ये आपका आवर्त सारणी का जो है ग्रुप 18 का तत्व है, ना कि ग्रुप 17 का तत्व है, इसलिए हीलियम जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए ग्रुप 18 के तत्वों को जो है ये आपका नोबेल गैस या फिर इनर्ट गैस या फिर अक्रिय गैस या फिर शून्य गैस भी जो या फिर जीरो गैस भी जो वो कहा जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर आवर्त सारणी के समूह सोलह यानी ग्रुप सोलह की बात कर ले तो देखिए समूह सोलह को जो है ये आपके चाल्कोजन्स ग्रुप या फिर ऑक्सीजन परिवार के नाम से भी जो वो जाना जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और ग्रुप सोलह में आपके कौन कौन से तत्व आ जाते हैं, तो इसमें आपके ऑक्सीजन, सल्फर, इसके अलावा सेलेनियम, टेल्यूरियम और पोलोनियम, ये सभी जो तत्व है ना ये आपके ग्रुप सोलह के तत्व हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और आधुनिक आधुनिक जो आवर्त सारणी है ये किसके द्वारा दिया गया था, तो ये आपका 1913 में जो है ये आपका मोजले के द्वारा जो है वो दिया गया था और इसमें आपका 118 तत्वों को जो वो ज्ञात किया गया था। इसके अलावा अगर पीरियोडिक टेबल की बात करें तो आपके पीरियोडिक टेबल में आपके कितने ग्रुप और कितने आपके पीरियड्स होते हैं, तो देखिए इसमें आपके 18 ग्रुप्स और आपके जो सात होते हैं ना वो आपके पीरियड्स होते हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि महाधिवक्ता का यह कर्तव्य होगा कि वह राज्य सरकार के ऐसे विधिक विषयों पर सलाह दे तथा विधिक स्वरूप में ऐसे अन्य कर्तव्यों का पालन करे जो राज्यपाल द्वारा समय-समय पर उसे निर्दिष्ट या फिर सौंपे जाएं तथा इसे संविधान का जो है आपके अन्य विधि द्वारा या फिर उसके अधीन उसे सौंपे गए कृत्यों का जो निर्वहन करे। ये जो आपका किस अनुच्छेद में कहा गया है, तो देखिए ये जो सारे वाक्य है ना ये आपके अनुच्छेद एक सौ पैंसठ का जो है खंड दो यानी क्लोज दो में जो आपका कहा गया है, तो अनुच्छेद एक सौ पैंसठ का खंड दो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि किसी भी राज्य में महाधिवक्ता की जो नियुक्ति है ना ये किसके द्वारा किया जाता है, तो ये आपका गवर्नर यानी राज्यपाल के द्वारा जो वो किया जाता है। और ये जो आपका किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है, तो ये आपका अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के तहत जो वो किया जाता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि एडवोकेट जनरल यानी आपके महाधिवक्ता के बारे में, तो ये आपका किस प्रकार का पद है, तो ये जो आपका एक संवैधानिक पद है और ये जो आपका इसकी नियुक्ति मैंने आपको बता दिया कि राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। और इनका जो कार्य होता है वो क्या होता है, तो देखिए महाधिवक्ता का जो कार्य है ना ये आपका राज्य सरकार को कानूनी सलाह प्रदान करने के लिए जो है ये आपके जिम्मेदार होते हैं। और ये जो आपका आ, किस प्रकार के अधिकारी होते हैं, तो देखिए महाधिवक्ता जो होते हैं ना ये राज्य का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होते हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है कि राज्य का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी जो है ये कौन होता है, तो ये आपके एडवोकेट जनरल यानी महाधिवक्ता होते हैं। तो ये तो आपका महाधिवक्ता के बारे में हो गया। अगर आपसे अटॉर्नी जनरल के बारे में पूछा जाए तो देखिए अटॉर्नी जनरल जो होते हैं ना, जिसे जो आपका हिंदी में आपका जो है महान्यायवादी कहा जाता है, और ये जो आपके भारत के सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होते हैं। अगर भारत का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी पूछा जाए तो ये आपके अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी होते हैं। और ये जो आपके महान्यायवादी की जो नियुक्ति है ना ये किसके द्वारा किया जाता है, तो ये आपका राष्ट्रपति के द्वारा जो वो किया जाता है। और किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है, तो ये आपका आर्टिकल 76 के तहत जो वो किया जाता है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की जो है आयु पूछी गई थी। देखिए यहाँ पे आपका सर्वोच्च न्यायालय का नहीं पूछा गया था, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का पूछा गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि मुख्य चुनाव आयुक्त के आपके जो सेवानिवृत्ति की जो आयु होती है ना, ये आपके पैंसठ वर्ष ही होता है। और भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और बाकी न्यायाधीशों की भी जो आपका उम्र होता है ना अपने पद पर रहने का, वो आपका पैंसठ वर्ष होता है। तो पैंसठ वर्ष आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बारे में पूछा जाए तो देखिए उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की जो आयु है ना, ये आपका बासठ वर्ष है। और पहले जो था ये आपका उच्च न्यायालय का वो आपका साठ वर्ष था। और इसे जो आपका पंद्रहवें जो संवैधानिक संशोधन हुआ था ना, इससे बढ़ाकर जो आपका बासठ साल जो है वो कर दिया गया है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था कि डिमोकस जो था ना, ये किस मौर्य साम्राज्य के दरबार में जो है ये भारत आया था। तो देखिए डिमैकस की बात कर ले तो ये जो आपका बिंदुसार के दरबार में जो ये भारत आया था, तो बिंदुसार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाता है कि ये जो आपका डिमैकस था ना, ये आ, इसको जो है किस में आ, किसका जो है ये राजदूत था। तो देखिए ये जो डिमाकस था ना, ये आपका सीरिया के राजा एंटियोकस प्रथम का जो है ये राजदूत था। और इसी ने जो है एंटियोकस प्रथम ने ही जो है ये आपका डिमैकस को जो है बिंदुसार के दरबार में जो है ये भारत भेजे थे। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाए कि डिमाकस जो है ये किसका उत्तराधिकारी था, तो ये आपका मेगस्थनीज का जो है उत्तराधिकारी था। और मेगस्थनीज के द्वारा ही जो है आपका इंडिका नामक पुस्तक जो है वो लिखा गया था। इसके अलावा अगर बात कर ले आपके मौर्य साम्राज्य के बारे में, तो देखिए मौर्य साम्राज्य की जो स्थापना है ना, ये चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो है 322 ईसा पूर्व में जो है वो किया गया था। और ये जो आपके बिंदुसार थे ना, ये चंद्रगुप्त मौर्य के ही जो वो पुत्र थे। एग्जाम में पूछा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र का नाम क्या है, तो ये आपका बिंदुसार है। और बिंदुसार के पुत्र का नाम अगर पूछा जाए तो ये आपका सम्राट अशोक है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर खगोलीय वेधशाला का जो निर्माण है ना, ये किसने करवाया था। तो देखिए जंतर मंतर जो आपके कुल पांच जंतर मंतर है और वो कहाँ कहाँ पर है, तो एक तो आपका जयपुर में है, इसके अलावा दिल्ली में है, मथुरा में है, उज्जैन और वाराणसी में ये जो आपके पांच जंतर मंतर जो वो स्थित है। और नई दिल्ली में स्थित जो जंतर मंतर खगोलीय वेधशाला का जो निर्माण है ना, यह आपके सवाई जयसिंह द्वितीय के द्वारा जो वो करवाया गया था। तो सवाई जयसिंह द्वितीय आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर बात कर ले जंतर मंतर में सबसे बड़ा आपका कौन सा है, तो ये आपका जयपुर वाला है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आपके जयपुर में हवा महल का निर्माण ये जो है किसके द्वारा करवाया गया था, तो देखिए जयपुर में हवा महल का जो निर्माण है ना, ये आपके सवाई राजा प्रताप सिंह के द्वारा जो इसका निर्माण जो वो करवाया गया था। और फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा का जो है ये निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था, तो देखिए फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा का जो निर्माण है ना, ये अकबर के द्वारा जो वो करवाया गया था। और शाहजहां के द्वारा जो आपके ताजमहल और लाल किला का निर्माण जो वो करवाया गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आप ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि ग्लूकोज में कार्बन का जो प्रतिशत है ना, ये कितना होता है, यानी ग्लूकोज में कार्बन का परसेंट जो वो पूछा गया था। तो सबसे पहले तो आपको ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र पता होना चाहिए था कितना होता है। तो देखिए ग्लूकोज का जो आपका रासायनिक सूत्र होता है ना, ये आपका C six S twelve O six होता है और इसमें आपके छः कार्बन परमाणु होते हैं, बारह हाइड्रोजन परमाणु और छः जो होते हैं ये आपके ऑक्सीजन परमाणु जो वो शामिल होते हैं। तो देखिए अगर ग्लूकोज में कार्बन का अगर प्रतिशत निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो देखिए एक लीटर में ग्लूकोज का द्रव्यमान कितना हो जाएगा। तो देखिए ग्लूकोज का आपको फॉर्मूला यहाँ पर पता है, तो यहाँ पे हम लोग ग्लूकोज का द्रव्यमान निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सी सिक्स है तो छः आपका पहले आ जाएगा और कार्बन का आपका परमाणु द्रव्यमान कितना होता है तो ये आपका बारह होता है, तो छः इंटू बारह प्लस उसके बाद हाइड्रोजन में आपका बारह जो है आपका परमाणु दिया गया है, बारह हाइड्रोजन परमाणु है, तो फिर आप यहाँ पे बारह लिख लेंगे। और हाइड्रोजन का परमाणु जो द्रव्यमान है ये कितना होता है तो वन होता है, तो इंटू वन कर लेंगे। फिर ऑक्सीजन का आपका यहाँ पे छः दिया गया तो छः लिख लेंगे। और ऑक्सीजन का आपका परमाणु द्रव्यमान ये जो है कितना होता है तो ये आपका सोलह होता है, तो सिक्स इंटू सोलह कर लेंगे। तो इसको सॉल्व करने के बाद जो आपका आएगा ना वैल्यू वो आपका one eighty point one eight something आएगा। तो यहाँ से जो हमारा क्या निकल गया, तो एक लीटर ग्लूकोज का जो वो द्रव्यमान निकल गया, यानी ग्लूकोज का द्रव्यमान कितना आ रहा है तो one eighty point one eight gram जो है ये आपका ग्लूकोज का जो वो द्रव्यमान निकल कर आ गया है। तो उसी प्रकार जो हम लोग एक मोल में ग्लूकोज में जो है कार्बन का द्रव्यमान निकालेंगे, तो देखिए एक मोल में आपका ग्लूकोज में कार्बन का जो द्रव्यमान आएगा ना वो आपका कितना आएगा तो छः इंटू बारह, बारह छक बहत्तर, यानी बहत्तर ग्राम आ जाएगा। तो ये जो आपका कार्बन का जो वो द्रव्यमान निकल कर आ गया। अब हम लोग जो है कार्बन का परसेंट निकालेंगे, तो देखिए कार्बन का प्रतिशत कैसे निकालेंगे, तो देखिए ये जो आपका बहत्तर ग्राम ये आपका एक मोल ग्लूकोज में कार्बन का प्रतिशत आया। वहीं अगर ग्लूकोज का आपका जो आपका कितना आया था one eighty point one eight gram, ये जो आपका क्या आया था तो ये आपका ग्लूकोज का द्रव्यमान आया था, तो यहाँ पर one eighty point one eight लिख लेंगे। और यहाँ पर हमारा प्रतिशत निकालना तो हंड्रेड से जो ये क्या कर देंगे तो मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका जो आ, आपका आ, कार्बन का जो प्रतिशत निकल कर आएगा ना वो आपका फोर्टी परसेंट आएगा। तो फोर्टी परसेंट जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि चोल का ध्वज का जो है प्रतीक चिन्ह पूछा गया था। तो देखिए चोल के, चोल वंश के ध्वज का जो प्रतीक चिन्ह रहा था ना, ये आपका बाघ या फिर कूदता हुआ बाघ रहा था। तो देखिए बाघ या कूदता हुआ बाघ, इन दोनों में से जो भी दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ये जो आपका बाघ और कूदता हुआ बाघ था ना, ये चोलों का जो ये शाही प्रतीक था और इसे जो आपका सिक्कों, मुहरों, मुहरों और बैनरों पर जो वो दर्शाया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि ग्राम पंचायत के गठन का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो वो किया गया है? तो देखिए ग्राम पंचायत के गठन का जो उल्लेख है ना, ये आपके अनुच्छेद 40 के अंतर्गत जो वो किया गया है। तो अनुच्छेद 40 आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि पंचायती राज से जुड़ी जो जानकारी है ना, ये संविधान के भाग 9 में जो है वो दिया गया है और इसमें आपके अनुच्छेद 243 से लेकर जो है 243 ओ तक जो है वो आपके शामिल है। और अनुच्छेद 243 में जो है ये आपके पंचायतों की परिभाषा जो है वो दी गई है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि the term follow on is used to the sport of, यानी जो ये आपका फॉलो ऑन जो टर्म है ना, ये किस खेल में प्रयोग किया जाता है? तो ये आपका टेस्ट क्रिकेट में जो है वो प्रयोग किया जाता है। तो टेस्ट क्रिकेट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि महाबलेश्वर से कौन सी नदी जो है वो निकलती है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका कृष्णा नदी जो है वो दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका कृष्णा नदी है ना, ये महाबलेश्वर से जो वो निकलता है, तो कृष्णा नदी आपका करेक्ट आंसर होगा। और कृष्णा नदी जो है ये किस राज्यों से होकर बहता है? तो ये नदी जो है आपका महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से होकर जो ये बहता है। और कृष्णा नदी ये जो है किस में गिरता है? तो ये आपका बंगाल की खाड़ी में गिरता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा ये जो आपका विजयवाड़ा जो शहर है ना, ये किस नदी के किनारे बसा है? तो ये आपका कृष्णा नदी के किनारे ही जो है वो बसा हुआ है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और कृष्णा नदी के कुछ अगर प्रमुख उपनदियों की बात कर ले तो देखिए इनमें आपके प्रमुख उपनदियों में एक तो आपका कुंडाली, इसके अलावा वेना, कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, तुंगभद्रा, घाट प्रभा, मालप्रभा, मूसी और भीमा, ये सभी जो नदियां हैं ना, ये कृष्णा नदी के जो है कुछ प्रमुख उपनदियां हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि which one of the following is not a class of phylum Porifera, यानी निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है पॉरीफेरा संघ का वर्ग नहीं है, जहां पे ऑप्शन में आपका हाइड्रा दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका हाइड्रा है ना, ये आपका निडारिया, निडारिया संघ के अंतर्गत आता है, ना कि पॉरीफेरा संघ के अंतर्गत आता है। तो हाइड्रा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि what is a nose and throat infection called, यानी जो आपके नोज और थ्रोट में जो इन्फेक्शन होता है ना, उसे क्या कहा जाता है? तो ये आपका वायरल फेरिंगिटिस यानी वायरल ग्रसनी, अ, ग्रसनी शोथ जो है वो कहा जाता है। तो वायरल फेरिंगिटिस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और इसके अगर उदाहरण की बात करें तो देखिए ये जो आपका डा-, अ, डिप्थीरिया जो रोग होता है ना, ये आपके नोज या फिर थ्रोट इन्फेक्शन का एक उदाहरण है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आया था कि समता सैनिक दल यानी एसएसडी का जो गठन है ना, ये किसने किया था? तो देखिए समता सैनिक दल जो कि आपका एक सामाजिक संगठन था और इ-, इसकी जो स्थापना है ना, ये आपके 13 मार्च 1927 को जो है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के द्वारा जो वो किया गया था। तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए इस संगठन का उद्देश्य क्या था? तो देखिए इस संगठन का जो उद्देश्य था ना, ये भारतीय समाज के सभी उत्पीड़ित वर्गों के अधिकारों की जो है सुरक्षा करना, इसका जो उद्देश्य था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि ग्रीन रेवोल्यूशन निगेटिव इम्पैक्ट जो वो पूछा गया था, यानी भारत में हरित क्रांति के जो है कुछ नकारात्मक प्रभाव जो है वो पूछे गए थे। तो जैसा कि आपको पता कि ग्रीन रेवोल्यूशन का जो है कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट भी रहा था और कुछ निगेटिव इम्पैक्ट भी जो वो रहा था। तो निगेटिव इम्पैक्ट के बारे में पूछा गया था। तो देखिए पहला तो आपका जो निगेटिव इम्पैक्ट रहा था वो आपका इन्वायरमेंटल डैमेज रहा था, यानी पर्यावरणीय क्षति रहा था। अब बहुत ज़्यादा पेस्टिसाइड्स का उपयोग करेंगे तो आपका इन्वायरमेंटल डैमेज तो वो देखने को ही मिलेगा। तो ये जो आपका नकारात्मक प्रभाव रहा था। इसके अलावा सॉइल डिग्रेडेशन यानी ट्रैक्टर वगैरह का यूज़ किया गया था, तो सॉइल डिग्रेडेशन यानी मिट्टी का क्षरण, ये भी आपका जो है हरित क्रांति का जो है नकारात्मक प्रभाव रहा था। तो ऑप्शन में आपका सॉइल डिग्रेडेशन ही दिया गया था, तो सॉइल डिग्रेडेशन आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा ग्राउंड वाटर डिप्लेशन यानी भूजल की कमी भी जो है ये आपका नकारात्मक प्रभाव रहा था। इसके अलावा लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी भी रहा था। इसके अलावा हेल्थ हैजार्ड्स भी रहा था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि which river falls in Arabian Sea, यानी इनमें से कौन सी नदी जो है अरब की सागर में जो वो गिरता है। तो देखिए अरब के सागर में गिरने वाली नदियों की बात कर ले तो देखिए तापी, नर्मदा, सिंधु, इसके अलावा पूर्णा और साबरमती, ये सभी जो नदियां हैं ना ये आपके अरेबियन सी में जो वो गिरता है। तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से कौन शुद्ध घरेलू उत्पाद यानी एनडीपी की अवधारणा का जो है सबसे अच्छा निरूपण है। तो देखिए एनडीपी में आपका क्या माइनस किया जाता है, तो ये आपका जीडीपी में से जो है ये आपके मूल्यह्रास को जो वो माइनस किया जाता है। तो सकल घरेलू उत्पाद माइनस मूल्यह्रास, जिसे इंग्लिश में आपका डेप्रिसिएशन कहा जाता है, तो ये वाला ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा शुद्ध घरेलू उत्पाद की बात कर लो तो ये क्या होता है, तो ये जो आपका एक राष्ट्र के आर्थिक उत्पादन का जो है एक वार्षिक माप है जिसमें मूल्यह्रास के प्रभाव के अनुसार जो है समायोजित जो है वो किया जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और इसको कैसे निकाला जाता है, तो इसे जो है एनडीपी की गणना सकल घरेलू उत्पाद यानी जो आपका ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है ना उसमें डेप्रिसिएशन यानी मूल्य ह्रास को घटाकर जो है ये आपका एनडीपी जो है वो निकाला जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का जो वो आपका शुभंकर यानी मोटो जो है वो पूछा गया था। तो देखिए खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का जो शुभंकर रहा था ना, एक तो आपका आशा और मोगली रहा था। आशा का मतलब जो है ये आपका महिला चीता और मोगली रहा था, तो आशा और मोगली आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 की बात कर ले तो इसका जो आयोजन है ये आपका इकतीस जनवरी 2023 से जो है ग्यारह फरवरी 2023 तक जो है ये आपका मध्य प्रदेश के जो है आठ शहरों में जो है ये आपका आयोजित जो है वो किया गया था। और ये जो आपका कौन सा संस्करण रहा था, तो ये आपका पांचवा संस्करण रहा था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिए। इसके अलावा अगर पूछा जाए कि इसमें कितने खेल जो है आयोजित किए गए थे। तो इसमें आपके खेल स्पर्धाओं की बात कर ले तो टोटल आपके 27 खेलों का जो है वो आयोजित, आयोजन जो है वो किया गया था। और इसमें जो आपका मसाल रहा था वो आपका अमरकंटक रहा था। और थीम सॉन्ग जो रहा था ना, ये आपका हिंदुस्तान का दिल धड़कने दो, ये जो आपका थीम सॉन्ग रहा था, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश के कितने शहरों में ये आयोजित किया गया था, तो ये आपका आठ शहरों में जो है इसका आयोजन जो है वो किया गया था। नेक्स्ट अगर बात कर ले पदक तालिका में पहले स्थान पे कौन सा आपका राज्य रहा था, तो ये आपका महाराष्ट्र रहा था। महाराष्ट्र के द्वारा जो आपके एक सौ इकसठ पदक जीते गए थे। दूसरे स्थान पे आपका हरियाणा रहा था और तीसरे स्थान पे जो है आपका मध्य प्रदेश रहा था। तो ये पदक तालिका भी जो आप अपने माइंड में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इंदिरा बोरा, जो कि आपका एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशंसित नृत्यांगना को 2020 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, ये जो आपका किस नृत्य शैली में अपने योगदान के लिए जो वो प्रसिद्ध है। तो देखिए इंदिरा बोरा की बात कर ले तो इन्हें 2020 में जो है आपका भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और ये जो आपका सत्रिया नृत्य से संबंधित है, तो सत्रिया आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये जो आपका सत्रिया है ये आपका असम राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय शास्त्रीय संगीत में जो है सरोद सम्राट के नाम से जो है वो जाना जाता है। तो देखिए भारतीय शास्त्रीय संगीत में सरोद सम्राट के नाम से जो है ये अमजद अली खान को जो है वो जाना जाता है, तो अमजद अली खान आपका करेक्ट आंसर होगा। कुछ बच्चों ने बताया कि संतूर सम्राट के बारे में पूछा गया था, तो देखिए अगर संतूर सम्राट के बारे में पूछा गया था ना, तो ये आपके पंडित शिव कुमार शर्मा को जो वो जाना जाता है। तो अगर संतूर सम्राट पूछा गया था तो पंडित शिव कुमार शर्मा आपका फिर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ रहा था कि वर्ष 2002 की प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से जो है ये किसे सम्मानित किया गया था। तो देखिए 2002 में आपके महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से जो है ये पंडित भीमसेन जोशी को जो वो सम्मानित किया गया था, तो भीमसेन जोशी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और पंडित भीमसेन जोशी को जो है आपका 2008-9 में जो है ये आपके भारत रत्न से भी जो वो सम्मानित किया गया था, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिए। इसके अलावा अगर 2022 का पूछा जाए किससे सम्मानित किया गया था, तो ये आपके अप्पा साहेब धर्माधिकारी को सम्मानित किया गया था। वहीं 2023 में अगर पूछा जाए तो ये आपका कला के क्षेत्र में अशोक सराफ को जो वो आपका सम्मानित किया गया था। और 2024 में अगर पूछा जाए तो कला साहित्य के क्षेत्र में जो है ये प्रदीप महाजन को जो वो सम्मानित किया गया था, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था कि खजुराहो नृत्य महोत्सव ये जो आपका किस राज्य में मनाया जाता है, तो ये आपका मध्य प्रदेश राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर क्वेश्चन आया था कि भारत के बाहर सबसे ज़्यादा जो हिंदू आबादी है ना ये किस देश की है। तो जैसा कि आपको पता है कि सबसे ज़्यादा जो हिंदू आबादी ये आपका भारत देश में है। उसके बाद जो आपका हिंदू आबादी वाला जो देश है ना ये आपका नेपाल देश है। नेपाल में हिंदू धर्म का जो आपका अनुयायियों की जो संख्या है ना ये लगभग आपका 28.6 सिक्स मिलियन है। इसके बाद आपका कौन सा देश आ जाता है? तो इसके बाद आपका बांग्लादेश आ जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। तो नेपाल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन आया था कि how many pieces does the white player have in chess, यानी शतरंज में जो है सफ़ेद मोहरे वाले खिलाड़ी के पास जो है कितने मोहरे होते हैं। तो देखिए शतरंज में सफ़ेद मोहरों, अ, वाले खिलाड़ी के पास जो है ये आपके सोलह जो है ये आपके मोहरे होते हैं। तो सोलह आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि शतरंज के मोहरे जो है ये आपके कितने, आ, तरह के होते हैं। तो देखिए शतरंज के मोहरे जो होते हैं ना ये आपके छः तरह के होते हैं, और वो छः प्रकार कौन-कौन से हैं। तो पहला आपका प्यादा होता है जो कि आपका आठ प्यादे होते हैं। सेकंड आपका बिशप होता है जो कि आपका दो बिशप होता है, दो आपका नाइट होता है, इसके अलावा दो हाथी होता है, एक रानी और एक राजा होता है। ये जो आपके छः तरह के जो ये आपके मोहरे होते हैं, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि शतरंज की बिसात पर जो है आपके चौंसठ यानी चौंसठ स्क्वायर होते हैं, यानी चौंसठ वर्ग होते हैं, जिनमें आपके बत्तीस सफ़ेद और बत्तीस जो है ये आपके काले होते हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि what material is used to make a calorimeter, यानी कैलोरीमीटर बनाने के लिए जो है किस सामग्री का उपयोग जो है वो किया जाता है। तो देखिए कैलोरीमीटर बनाने के लिए जो है ये आपका कॉपर यानी तांबे का जो प्रयोग है वो किया जाता है। तो कॉपर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए, अ, कैलोरीमीटर बनाने के लिए तांबे का ही प्रयोग क्यों किया जाता है, क्योंकि ये जो आपका कॉपर होता है ना ये आपका गुड कंडक्टर ऑफ हीट होता है, यानी ये जो आपका तांबा जो होता है ये आपका उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक माना जाता है, और इसकी जो आपका स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होता है ना वो सबसे कम होता है, यानी इसकी जो विशिष्ट उष्मा क्षमता है ना ये बहुत कम होता है, इसलिए कैलोरीमीटर में जो है ये आपका कॉपर का प्रयोग जो है वो किया जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि जीवाणु से आपके जो है कौन से रोग होते हैं। तो देखिए जीवाणु यानी बैक्टीरिया से होने वाले अगर रोग की बात कर ले तो देखिए टाइफाइड बुखार, हैजा, तपेदिक, प्लेग, डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, कुष्ठ रोग, न्यूमोनिया, इसके अलावा मूत्र मार्ग में जो संक्रमण जिसे आप यूटीआई बोलते हैं, ये इन सभी जो रोग है ना ये आपके बैक्टीरिया से होते हैं। इसके अलावा बैक्टीरिया से होने वाले अन्य रोग की अगर बात कर ले तो देखिए स्टेफी, अ, स्टेफी, अ, लोकोलोल रोग, इसके अलावा स्ट्रेप्टोकोकल रोग, इसके अलावा साल्मोनेला रोग जिसे आप मियादी बुखार भी बोलते हैं, इसके अलावा सिफिलिस और गोनोरिया रोग, ये सभी जो रोग होते हैं ना ये आपके बैक्टीरिया से होते हैं। तो इन्हीं में से जो आपका एक ऑप्शन में दिया गया होगा, तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि high court established in which act और ईयर, या फिर आपका एक्ट पूछा गया था या फिर आपका ईयर पूछा गया था, यानी उच्च न्यायालय जो है ये आपका किस अधिनियम या किस वर्ष में जो है ये आपका स्थापित किया गया था। तो देखिए भारत का जो पहला उच्च न्यायालय है ना ये आपका कोलकाता में स्थापित किया गया था, जो कि आपका भारत का जो पहला उच्च न्यायालय है आपका कोलकाता उच्च न्यायालय है। और इसकी जो स्थापना है ना ये आपके भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम अठारह के तहत जो वो किया गया था। अगर अधिनियम पूछा गया था तो भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम अठारह सौ इक्यासठ आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर वर्ष पूछा गया था तो 1 जुलाई अठारह सौ बासठ को जो है इसे औपचारिक रूप से जो वो खोला गया था। तो अगर वर्ष पूछा गया था तो अठारह सौ बासठ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इससे पहले जो है ये आपका फोर्ट विलियम में न्यायपालिका का उच्च न्यायालय भी जो वो कहा जाता था। और देखिए अठारह सौ बासठ में ही जो है आपके तीन उच्च न्यायालय की स्थापना जो वो किया गया था। सबसे पहले आपका कोलकाता उच्च न्यायालय की स्थापना 1 जुलाई अठारह सौ बासठ को किया गया था। इसके बाद आपका बॉम्बे उच्च न्यायालय की जो स्थापना है ये आपका 14 अगस्त अठारह सौ बासठ को किया गया था। इसके बाद आपका मद्रास उच्च न्यायालय की स्थापना ये जो आपका 26 जून अठारह सौ बासठ को किया गया था। इसके बाद आपका इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना जो है ये आपका सत्रह मार्च, अ, सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ को किया गया था। और बेंगलोर उच्च न्यायालय जिसका वर्तमान में अभी जो है कर्नाटक उच्च न्यायालय नाम है और इसकी जो स्थापना है ना ये आपका अठारह सौ चौरासी में जो वो किया गया था। और किस अनुच्छेद में ये बात आपकी कही गई है, तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद 214 में ये कहा गया है कि हर राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा। और अनुच्छेद 231 में आपका ये कहा गया है कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए जो है एक ही उच्च न्यायालय होगा। ये आपका अनुच्छेद 231 में कहा गया है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था कि भारत में क्रो, अ, प्रो कबड्डी लीग की जो स्थापना है ना ये किस वर्ष में हुआ था, यानी प्रो कबड्डी लीग की जो शुरुआत है ना ये किस वर्ष में हुआ था। तो देखिए भारत में प्रो कबड्डी लीग की जो शुरुआत है ना ये आपका 2014 में हुआ था। तो 2014 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और जो 2023-24 में जो आपका 10वां संस्करण जो खेला गया था ना इसका विजेता अगर पूछा जाए तो देखिए प्रो कबड्डी लीग के, अ, 10वें, अ, संस्करण का जो विजेता रहा था ना ये आपका पुनेरी पलटन रहा था। फाइनल में पूरे, अ, पुनेरी पलटन ने जो है हरियाणा स्टीलर्स को जो है ये 28-25 से हराकर जो है इसका जो वो विजेता बना था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि पर्युषण पर्व किस धर्म से संबंधित है। तो देखिए अगर पर्युषण पर्व की बात कर ले तो ये जो आपका जैनियों के लिए जो है महत्वपूर्ण वार्षिक पवित्र त्यौहार है। तो ये किस धर्म का त्यौहार है, तो ये आपका जैन धर्म का त्यौहार है। तो जैन धर्म आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर बात कर ले पर्युषण जो पर्व है ये किस महीने में मनाया जाता है, तो ये आपका भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष में यानी अगस्त और सितंबर के महीने में जो है इस त्यौहार को जो वो आपका जैन धर्म के द्वारा जो वो मनाया जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि प्रसिद्ध लोक संगीतकार भूपेन हजारिका जो है ये आपके किस राज्य से संबंधित है। तो देखिए भूपेन हजारिका की बात कर ले, इन्हें 2019 में जो है भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से जो वो सम्मानित किया गया था। और ये जो आपके असम राज्य से संबंधित है, तो असम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाता है कि भूपेन हजारिका का जो संबंध है ना ये किससे है। तो देखिए भूपेन हजारिका की बात कर ले तो ये जो आपके भारतीय पार्श्व गायक, गीतकार, संगीतकार, इसके अलावा कवि, अभिनेता और फिल्म निर्माता थे। और इन्हें जो आपका व्यापक रूप से जो है आपके सुधा कोंथो के नाम से भी जो वो जाना जाता है। और सुधा कोंथो को जो है जिसका अर्थ क्या होता है तो ये आपका अमृत गला होता है, यानी अमृत गला के नाम से जो है इन्हें जाना जाता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आपके भूपेन हजारिका जी को जो है 2012 में भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से भी जो है इन्हें सम्मानित किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता था कि निम्नलिखित में से यहाँ पर प्रश्न ये पूछा गया था कि बाबर का उत्तराधिकारी कौन था। तो देखिए बाबर के अगर उत्तराधिकारी की बात कर ले तो ये आपका हुमायूं था, तो हुमायूं आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये जो हुमायूं था ना, ये आपका स्थान जो है कब प्राप्त किया था, यानी एग्जाम में पूछा जाता है कि किस वर्ष बाबर के उत्तराधिकारी के रूप में जो है हुमायूं ने स्थान प्राप्त किया था। तो जैसा कि आपको पता है कि बाबर की जो मृत्यु है ये आपका छब्बीस दिसंबर आपका पंद्रह सौ तीस को हुआ था और इसके बाद जो है पंद्रह सौ तीस को ही जो है इसका जो उत्तराधिकारी हुमायूं था ना, इसका जो है स्थान जो है वो प्राप्त किया था। तो ये वर्ष भी जो आपको ध्यान में रखना है। वहीं अगर हुमायूं का उत्तराधिकारी पूछा जाए तो देखिए हुमायूं का जो उत्तराधिकारी रहा था ना, ये आपका अकबर रहा था। और इसके बाद अकबर का उत्तराधिकारी जो है ये आपका जहांगीर रहा था। जहांगीर का अगर उत्तराधिकारी पूछा जाए तो ये आपका शाहजहां रहा था। और शाहजहां का जो उत्तराधिकारी है ना, ये आपका औरंगजेब रहा था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि अठारह सौ चौवन के वुड्स डिस्पैच का जो संबंध है ना, ये किससे था। तो देखिए अगर अठारह सौ चौवन के वुड्स डिस्पैच की बात कर ले तो ये जो आपके उस समय भारत के तत्कालीन गवर्नर जनरल डलहौजी को जो एक प्रेस है जो वो आपका भेजा गया था, जिसमें वुड ने सुझाव दिया था कि प्राथमिक विद्यालयों को स्थानीय भाषाओं को अपनाना चाहिए, उच्च विद्यालयों को जो है एंग्लो वर्नाकुलर भाषा को जो वो अपनाना चाहिए और साथ ही साथ कॉलेज स्तर पर जो है अंग्रेजी शिक्षा का माध्यम होना चाहिए। इसे जो आपका वुड्स डिस्पैच के नाम से जो वो जाना जाता है। तो ये जो आपका वुड्स डिस्पैच था ये किससे संबंधित था? तो ये जो आपका शिक्षा प्रणाली के माध्यम अंग्रेजी व देसी भाषाओं से संबंधित था। इसके अलावा भारत में विश्वविद्यालय की स्थापना से संबंधित था। इसके अलावा वुड्स डिस्पैच जो है ये आपके अंग्रेजी, अंग्रेजी शिक्षा का प्रसिद्ध राजकीय आज्ञा पत्र से था। तो इन तीनों में से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि मुक्केबाजी संघ का अध्यक्ष 2022 में जो ये किसे बनाया गया है। तो यहाँ पे जो है ये आपका ए आई बी ए के बारे में पूछा गया था। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय आपके मुक्केबाजी संघ का अध्यक्ष 2022 में जो है ये आपके लवलीना बोरगोहेन को जो वो बनाया गया था। तो ऑप्शन में आपका अगर लवलीना बोरगोहेन दिया गया होगा तो लवलीना बोरगोहेन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए लवलीना बोरगोहेन के बारे में मैं आपको बता दूं कि जो आपका टोक्यो ओलंपिक 2020 हुआ था ना, जो कि आपका 2021 में आयोजित किया गया था, इसमें जो है भारत की तरफ से जो है ये आपके ब्रॉन्ज मेडल जीती थी। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि प्रभा अत्रे जो है ये आपके किस घराने से संबंधित है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो देखिए प्रभा अत्रे की बात कर ले तो ये जो आपके किराने घराने से जो वो ताल्लुकात रखती थी, तो किराना घराना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले किस क्षेत्र से संबंधित थी तो ये जो आपका भारतीय शास्त्रीय गायिका थी, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और प्रभा अत्रे को जो है उन्नीस सौ में संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार से जो वो सम्मानित किया गया था। इसके अलावा प्रभा अत्रे जी को जो है 1990 में पद्मश्री, 2002 में जो है इन्हें पद्म भूषण और 2022 में जो है इन्हें संगीत के क्षेत्र में जो है पद्म विभूषण से भी जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। और किराना घराने के अगर संस्थापक के बारे में पूछा जाए तो देखिए किराने घराने का जो संस्थापक रहे थे ना, ये आपके उस्ताद करीम खान रहे थे। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि एमपी लैड्स योजना की शुरुआत ये जो है कब हुई थी। तो देखिए एमपी लैड्स का जो फुल फॉर्म होता है ना, ये आपका members of parliament local area development scheme, यानी अगर हिंदी में बात करें तो संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना है। और इसकी जो शुरुआत है ना, ये आपका 23 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को जो वो किया गया था। और देखिए एमपी लैड्स योजना का जो उद्देश्य था ना, ये संसद सदस्यों को अपने निर्वाचन क्षेत्रों में स्थानीय आवश्यकताओं को जो है वो पूरा करने के लिए जो है पूंजीगत प्रकृति के छोटे कार्यों की पहचान करने में जो वो सक्षम बनाना था। और ये जो आपका भारत सरकार द्वारा पूर्णतः वित्त पोषित एक योजनागत जो है वो योजना था। तो इसकी जो शुरुआत है ना, ये आपका 23 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को किया गया था। तो 23 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि कालिदास सम्मान से सम्मानित रोहिणी भाटे जो है भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित थी। तो देखिए अगर रोहिणी भाटे की बात कर ले तो ये जो आपका भरतनाट्यम और कथक नृत्यांगना थी, तो ऑप्शन में आपका कथक दिया गया था, तो कथक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर दोनों ऑप्शन में ही दिया रहे ना, तो दोनों को जो आपको वो टिक करना होगा, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि Mg यानी मैग्नीशियम को जब आपका सल्फ्यूरिक एसिड से जब आपका रिएक्शन किया जाता है तो कौन सी गैस जो वो निकलती है। तो देखिए जब भी आपका मैग्नीशियम ऑक्स, सल्फे, मैग्नीशियम, यहाँ पे मैग्नीशियम को जब आपका सल्फ्यूरिक एसिड से जब आपका रिएक्ट, रिएक्शन किया जाता है ना, तो ये जो आपका क्या क्या बनता है प्रोडक्ट में, तो देखिए प्रोडक्ट में जो आपका मैग्नीशियम सल्फेट बनता है, M G S O four बनता है, उसके बाद आपका हाइड्रोजन गैस जो वो बाहर निकलता है। तो इसमें आपका हाइड्रोजन गैस एच टू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि आपका हाइड्रोजन गैस ही जो है वो आपका बाहर निकल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो आपका फंडामेंटल ड्यूटीज यानी मौलिक कर्तव्य जो वो नहीं है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपके दो ऑप्शन दिए गए थे, एक आपका जो ऑप्शन दिया गया था ना, एक आपका पेइंग टैक्स जो ऑप्शन दिया गया था, और दूसरा जो ऑप्शन दिया गया था ना वो आपका दिया गया था कि वोट इन इलेक्शन यानी चुनाव में भाग लेना, ये जो आपका दिया गया था। तो देखिए पेइंग टैक्सेस और वोट इन इलेक्शन ये दोनों ऑप्शन ही जो है ना वो आपका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि पेइंग टैक्सेस और वोट इन इलेक्शन ये दोनों ही जो आपके मौलिक कर्तव्य नहीं है। तो इन दोनों में दोनों में जो भी ऑप्शन आपका बोथ आपका दिया गया होगा, बोथ सेकंड एंड थर्ड जो है वो कर दिया गया होगा, तो बोथ सेकंड एंड थर्ड जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर मौलिक कर्तव्य की बात कर ले तो कि मौलिक कर्तव्य को जो है ये आपका बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जो कि आपका 1976 में हुआ था, इसमें आपके स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर जो है हमारे संविधान में आठ मौलिक कर्तव्यों का जो वो सुझाव दिया गया था। और बयालीसवें संविधान संशोधन में 1976 में जो है आपके 10 मौलिक कर्तव्यों को जो वो जोड़ा गया था, यानी जो और अन्य जो दो मौलिक कर्तव्य है ना, ये आपके इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा जो वो इम्प्लीमेंट किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और वर्तमान में आपके मौलिक कर्तव्यों की जो संख्या वो आपका ग्यारह है और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जो है ये आपके छियासीवें संविधान संशोधन जो कि आपका 2002 में हुआ था, इसके माध्यम से जो वो जोड़ा गया था। इसके अलावा मौलिक कर्तव्य का विचार ये जो है किस देश से लिया गया था, तो ये आपका यूएसएसआर जिसे वर्तमान में आप रूस कहते हैं, तो रूस देश के संविधान से जो इसे लिया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। और मौलिक कर्तव्य का जो प्रावधान है ये किस भाग और किस अनुच्छेद में है, तो ये आपका भाग चार ए में है। और अनुच्छेद की बात कर लो तो ये आपका अनुच्छेद इक्यावन ए में किया गया है। तो ये सारे फैक्ट जो आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में उष्ण कटिबंधीय चक्रवात को क्या नाम से जाना जाता है। तो देखिए अगर उष्ण कटिबंधीय चक्रवात की बात कर ले तो ये जो आपका एक हिंसक तूफान होता है जो कि उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में महासागरों से जो ये आपका उत्पन्न होता है और बाद में हिंसक हवाएं जैसे कि बहुत भारी वर्षा और तूफान के कारण बड़े पैमाने पर जो है ये आपके विनाश लाते हैं, जिसमें पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में उष्ण कटिबंधीय चक्रवात को जो है ये आपके वाइली विलीज के नाम से जो वो जाना जाता है। तो वाइली विलीज आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा हिंद महासागर में जो इसे आपका चक्रवात के नाम से जाना जाता है, अटलांटिक महासागर में जो इसे तूफान के नाम से जाना जाता है, पश्चिमी प्रशांत और दक्षिणी चीन सागर में जो है इसे टाइफून के नाम से जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था कि पीएम सम्मान निधि योजना में एक साल में जो है ये आपके कितने रुपए जो वो दिए जाते हैं। तो देखिए अगर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की बात कर ले तो ये जो आपका लघु और सीमांत किसानों की आय बढ़ाने के उद्देश्य से जो है सरकार के द्वारा वर्ष 2019 में जो है ये आपका पीएम किसान सम्मान निधि योजना जो वो शुरू किया गया था। यानी इस पहल की जो घोषणा ये आपका 24 फरवरी 2019 को जो वो किया गया था, लेकिन इसे शुरू जो आपका 2019 में ही किया गया था। और इसमें जो आपके इस योजना के तहत जो है पात्र किसानों को सालाना जो है ये आपके छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता जो वो दी जाती है। तो सालाना पूछा गया था, तो छः हज़ार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हमारा था कि भारतीय चुनाव आयोग की जो स्थापना ये कब हुआ था। तो देखिए भारतीय चुनाव आयोग की जो स्थापना है ना ये आपका 25 जनवरी 1950 को हुआ था और इसीलिए 25 जनवरी को जो है प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में जो वो मनाया जाता है। तो 25 जनवरी 1950 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर भारतीय चुनाव आयोग की बात कर ले तो ये जो आपके भारत में संघ और राज्य चुनाव प्रतिक्रियाओं के जो है ये आपके प्रशासन के लिए जिम्मेदार होता है और ये जो आपका एक स्वमत संवैधानिक प्राधिकरण है, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और इस आयोग का जो सचिवालय है ना ये आपका नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि किस केंद्र शासित प्रदेश में झुग्गी बस्तियों की जो जनसंख्या है ना ये सबसे ज़्यादा है। तो देखिए झुग्गी बस्तियों की जो जनसंख्या है ये सबसे ज़्यादा आपका दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश में है, तो दिल्ली आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और दिल्ली का ही जो जनसंख्या घनत्व है ना वो आपका सबसे ज़्यादा है, तो दिल्ली आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.